जै गंगे आप सभी का मैं एक बाफिर से बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ हमारे इस बहुत-बहुत-बहुत स्पेशल प्रोग्राम है और मैं हूँ आपके साथ नहीं हाज सर्वीश शुक्ला आज की इस वक्त में लोगों की कुछ शिकायते हैं शिकायते इसलिए हैं क्योंकि कुछ प्रोब्लम्स हैं जो हमारे साथ लगातार आगे-ागे चल रही हैं problems है नौकरी ना मिल पाना, problem है depression, problem है anxiety, problem है stress, problem है business का सही से न चल पाना ऐसी बहुत सारी दिक्कते हैं जो लोगों के साथ लगातार आगे बढ़ रही है और इसका एक कारण है COVID, हो सकता नहीं मुझे लगता यही है COVID क्योंकि इस COVID की वज़ा से बहुत सी ऐसी चीज़े हैं जो बहुत पीछे छूल गई है लेकिन धीरे धीरे हम उनको ठीक करने की कोशिश भे कर रहे हैं, ठीक हो भी रही है लेकिन ऐसे में कुछ लोग ऐसे हैं जो इन तमाम परिस्थितियों का इन परिश्वानियों का सामना कर रही है लेकिन कि आप लोग जानते हैं, हम इनको ठीक कर सकते हैं अब आप लोग यह सोच रहे होंगे कि कैसी बाते कर रहे हैं ही लोग लेकिन वाकई में हम इनको overcome कर सकते हैं इनसे हम बाहर निकल सकते हैं कैसे? आईए जानते हैं पूरी जानकारी हमें देंगी हमारे साथ मौजूद है सादवी भगबती सरस्पती जी जै गंगे सादवी जी, जै श्रीकृष्णा जब हमें ये पता चलता है कि हमें problem का solution वहां से मिलेगा तो इनसान को ना 2000 किलोमेटर भी 2 किलोमेटर के बराबर लगता है उसको लगता है कि कहीं भी मिल जाए और ऐसे हमें भी लगता है कि यहां पे आके problem का solution सब मिल जाएगा लेकिन मैं इस बात को जरूर समझना चाहूंगी क्योंकि प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपने मुझसे का था कि नहां ये सारी problem ठीक हो सकते हैं तो मैं जरूर ये अब on camera पूछना चाहूंगी कि भाई जिस इंसान के पास नौकरी नहीं है जिसका business ठीक से नहीं चल रहा है उसका stress होना उसका depressed होना तो normal सी बात है ये सब कैसे ठीक हो सकता है जब तक उसकी चीजे normal नहीं एक track पे नहीं आपारी है जो स्टित्य भी होड़ा है बहुत बोरा स्टित्य है बहुत लोगों के दिये स्टित्य है COVID की वज़ से or कारिन की वज़ से we've got a war in Ukraine मतब there's a lot of things happening in the world that have created very difficult times अगराप देखेंगे कोन सी रूप, कोन सी situation बगवान रम ने चूना कोन सी रूप, कोन सी situation बगवान रुष्णने चूना look at their lives दोनो बजपन से ही struggle, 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 difficulty हम अपनी family में लोगों के साथ struggle तो कर दे हैं लेकिन पगवान कृष्णा चोटी सी उम्र में his own uncle tried so many times to kill him for most of us it's not quite that bad in our families but most of us are not constantly having our lives in threat by our own uncle who keeps trying to kill us look at Bhagavan Ram could have come with any story any situation what does he come with after being this perfect embodiment perfect embodiment of the perfect son the perfect brother the perfect husband मिला क्या? banishment to the forest वो भी उनका कोरनेशन का दिवस now हम को लगता है in our lives we think my God में सब कुच बरिय से मेनत से कर्थी हून I deserve success I deserve appreciation I deserve some reward He was the embodiment the perfect perfect son perfect brother perfect husband and मिला क्या you don't get coronated just then everybody is there to celebrate you अप सोचो बेस्ती की बादे not only did he not get coronated but everybody is there to celebrate him अप सब के सामने he has to walk now into the forest why do they choose these lives when we realize that they could have chosen any story any life any form why like this मुझे ऐसे लगता है की जान के Bhagawan जब भी आते है तो कोई बहुत difficult situation में आते है हम को सिखाने के लिए की तेखो होता है है लाइफ में Bhagawan को भी होता है तुम से जादा होते है बिलकुर whatever situation we are in in our family ठीका, we don't like our stepmother कम से कम हम को forest में तो चोड़ा साल के लिए तो नहीं बेजा right? some member of the family ठीका, they're not nice to us they give us the cold rothis rather than the garam ones ते मत भी थी चोड़ी सी cheese people do it in families but most of us have not been sent, banished for 14 years no money, no nothing they chose these lives to teach us हाँ होता है लाइफ में लेकन अपनी क्या करद में क्वड़ी बुरा स्थित्ती में और वो भी फिर जंगल जाने के बाद सीता माँ गेस किदनाप्ट पोरी कहाने आपको मालूमे but she gets kidnapped now you imagine the guilt he must be feeling he was duped in a way by this golden deer to leave his wife now she's kidnapped now you imagine, talk about stress मेरी वज़से ही में उनको चोर्ड़के क्वई इलूजन के पीचे पीचे now she's been kidnapped ये स्ट्रस के बाद है he's chosen this to show us even Bhagawan की लाफ में ये चीज होता है और हमें क्या काइब हमें stay strong stay grounded stay anchored can you imagine if Bhagawan Ram said forget it, now nothing is gonna happen for me अब सबाँ जागिया kingdom भी चलागिया पसा भी गे पीता श्री गे इज़त भी गे अब मेरा धर्म पत्नी भी गे चलो चलो, में बस बते रहूंगा suicide कारलूंगा में कोई forest वाला शराब पीने लग्जाओंगा मतलब, he had a lot of options right what did he do stay anchored stay grounded we will find her stay full of faith now obviously he's God but he's God in form to show us what is it like when a man a grassy man a husband a son, a brother a soon-to-be father when he faces difficulty अदास नही होना depressed नही होना don't turn to alcohol and drugs don't give up even when your your adversary is as big and powerful as Ravan he chose this powerful adversary why to show us why? कुए अपनी लाइस की जो adversaries है चाहे को वेक्ती हो चाहे को ओर स्थित्ती हो chances are they don't actually have ten heads chances are they don't have the powers that Rava नही है even when that is your adversary that's facing you fair to be keep moving forward, keep moving forward, keep moving forward you will succeed or sab kisat we push people away I am depressed, I am miserable what does Bhagavan Ram show? move forward with everyone the love of everyone all species everybody was there together together we can overcome this so whenever I am in a time of difficulty or struggle I just realize that you are the Mahabharat this is Ramayani this question can also be raised that he was the Bhagavan that's why he did it this question can also be raised as a Ishar you recorded in an avatar for a man for someone's character you can also do so much and have a lot of patience and have a great power of the things चाहे अम देवता क्याते हैं। चाहे अलग अलग रूप। सेज़, सेंट्स, रिषिस। If you look at all of the Puranas, if you read Śrīmad-Bhāgavatam, you read all of these stories, right? The अलग अलग stories of people's individual ग्रहस्ती lives as God in form here, as देवता हैं। Because they're all stories of jealousy, of ego, right? All of these stories are stories of the different, even divine incarnations, having all of these qualities. Why? Again, to show us what to do when you have them. That we are not separate from God. God has not given us anything that we cannot overcome. And we've been shown it through all of these stories, of all of the jealousy, and the anger, and the fighting, and the competition. The desire. There are all stories of that. Okay, now I'm one of the people who are looking at our program at this time. There are many people who are doing businessmen. There are many people who are looking at this time. And the people who are looking at this time, are we looking at this time? Or are we looking at this time? And if they are not given profit in that time, they will not give him a crook, but not put him in that time. So, if they have to die at this time, if they are thinking about it, that we will take off all of these things, that we will take off all of these things. how can I get closer to God, क्योंकि that is my job, that is why I'm here, why I'm here. अगर आप केवल बिसनस को करने की चकर्द में है, तो उसकी अद्वास में आपको देने साक्ते हुना, I am not a businessman, बप में इतनी कह साक्ते हुनापको, कि अगर आपका लक्ष बस इतनी है, तीक तीक करते रहो, the universe is very patient, you can just come back next life, to learn actually why you're here, and अगर अगली जनम में भी, you get off the track, you lose your way, okay, you'll come back again, God is very patient. अब जैसे कि अभी थोड़ दिर पहले आपने बोला, मेरा बिसनस ठीक नहीं चल रहा है, अगर अच्छा चल रहा है, तो डेली भगवान ची की आरती हो रही है, डेली मंदिर का घंटा बजाया जा रहा है, डेली प्रसाद चल रहा है, जॉब आपकी अच्छी है, तो सब बहुत अच्छा है, अगर आपके सब में बिसनस दील करेंगी, कुछ भी नहीं है, और मैंने कुछ लोग ऐसे देखे जिनका यह सवाल होता है, कि हम ऐसी बात नहीं हम पूजा गरना चाहते हैं, हम इश्वर को उसमें समर्पित होना चाहते हैं, लेकिन वो भाव अंदर से जागरत नहीं हो पाता है, तो वो अटाच, अटाश्मेंट, जो डिटाश्मेंट हो गई है, वो अटाश्मेंट में कैसे बदले? Detachment इसलिए होता है, क्योंकि God is not a vending machine, छीक जिस्तर से मैं बता रही ही थी, हमारे बगवान से detachment इसलिए होता है, क्योंकि जो मैं चाहती थी, नहीं हुआ, जो मैं नहीं चाहती थी, हुआ, चाहे अन बुसनस लेवल, चाहे अन फैमली लेवल, जो वो जो वो मंदिर्द में एंटर करते हुए, जो कोई साइन है, अगर आप मेरा पूजा करेंगे, मेरा को प्रनाम करेंगे, मेरे अभिशा करेंगे, तो में आपको, I promise, that you will always succeed, you will never fail, you will make a lot of money, you will never lose money, no one you love will ever get sick and die, you will never get sick and die, हम इसी तरसे बहेव करते हैं, कि जैसे कोई ऐसा गारंटी था, that if I do आरती, I'm going to get a job, or my son or daughter is going to marry the person, they want, this is not a business deal, we are not having a business deal with God, but we act like we are, like there's some, this guarantee on the mandir that says, you know, sometimes on mandirs it'll say, आरती, मंगल आरती, इतना दान से होता है, शाम की आरती, इतनी दान, it's almost like we imagine that there's another list that says, मंगल आरती, दो मेने का, you get a good job, मंगल आरती, चे मेने यजमान बन्जाओ, you get an even better job, सो मुर का अभी शेक, पुरा साल का यजमान होचाओ, तो देन, whatever you want, you will get. We act like there was that list, but there is not. God is not promising us those things. God is promising us, come to me, surrender to me, bow to me, pray to me, I will be with you. में आपको कभी ने चोरूंगा. That is the promise God gives us. Whatever situation you will be in, I will be with you. बहुत अच्छा topic भी इससे निकल के आ गया है. मुझे लगता है कि आने वाले एपिसोड में हमें जरूर बात करने जही है, जो भक्त और भगवान के बीच का connection कैसा होना जही है. और जो लोग हैं, जो पूजा पाठ करते हैं, जिनका एक deep connection हो जाता है भगवान के साथ, वो तो बहुत अच्छे से समझते हैं, लेकिन जो अभी तक भगवान के दर्वाजे पर पहुँचे ही नहीं, मंदर में बैठे हैं, पूजा पाठ डेली करते हैं, हवनार्ती डेली करते हैं, लेकिन अभी तक वो भगवान के दर्वाजे पर नहीं पहुचे, वो जो connection होना चाहिए भगत और भगवान का वो कैसा होना चाहिए, कैसे हमें पता चले, कि भगवान हमारी बात सुन रहा हैं, भई हम उनकी पूजा कर रहा हैं, तो हमें भी तो पता होना चाहिए, ऐसे बहुत सारे सवाल है, मुझे लगता है कि हम कोशिश करें याने वले एपिसोर्स में इनको लेने की खाराज के लिए, बस इतना ही, लेकिन बार-बार, सेल्फ रेलाइज़ेशन, सेल्फ रेलाइजेशन, रेलाइजेशन बहुत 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 ज़रूरी है, भाई, कीजिए, इसके बगार जिन्दगी में मुझे लगता है कि आप नहीं कुछ पा सकते हैं, खुद को अकेले कमरे में बैठ जाएए, इस एपिसोड को आप यूट्यूब पे भी देख सकते हैं, बार-बार देखिए, लोगों को जाएज शेयर कीजिए, क्योंकि ये वो एपिसोड है जो हमें रेलाइज कराता है, आज के लिए बस इतना है, आपको बहुत बहुत शुक्रिया, जे गंगे, जे शीक्रिष्ना,